YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
HIMACHAL प्रदेश को DEVBHUMI कहा जाता है और ऐसा माना जाता है कि यहाँ की धरती पर देवी देवता निवास करते हैं। यही कारण है कि यहाँ अधिकतर घटनाक्रम देव आस्था के साथ जोड़कर देखे जाते हैं। ताजा घटनाक्रम MANDI जिला के मुख्यालय से मात्र दो किलोमीटर की दूरी पर हुआ है। यहाँ इन दिनों MANDI से दूदर सड़क को चौड़ा करने का काम चला हुआ था। बीते दिन जेसीबी ऑपरेटर सड़क को चौड़ा करने के लिए पहाड़ की खुदाई कर रहा था तो अचानक उसे सफेद रंग की कोई चीज चमकती हुई नजर आई। पास जाकर देखा तो एक छोटी सी गुफा मिली और संगमरमर का सफेद SHIVLING उनके मुहाने पर दिखाई दिया। जेसीबी ऑपरेटर रूपलाल ने बताया कि कुछ समय यहाँ काम करते वक्त मशीनरी में काफी खराबी आ रही थी और बीते दिन जब ये सब उसे दिखाई दिया तो उसने यहाँ पर तुरंत प्रभाव से काम करना बंद कर दिया। ये बात अब धीरे धीरे पूरे गांव और पूरे इलाके में आग की तरफ फैलने लगी है और जिसे भी इसका पता चल रहा है वो दर्शनों के लिए यहाँ पर पहुंचना शुरू कर गया है। वहीं कांगनी माता मंदिर कमेटी के प्रधान हेम सिंह रावत ने बताया कि जहां SHIVLING मिला है वहां छोटा सा मंदिर सभी के सहयोग से बनाया जाएगा। तो आपको बता दें, HIMACHAL को DEVBHUMI कहा जाता है और DEVBHUMI कहलाने का कारण इसलिए क्योंकि यहाँ पर कहा जाता है देवी देवता निवास करते हैं। और यहाँ पर दादी गांव के पास सड़क का निर्माण चला था, लेकिन बार बार जेसीबी में खराबी आ रही थी। लेकिन जेसीबी में खराबी आ जरूर रही थी, लेकिन यहाँ पर एक छोटे से गुफा भी प्रकट हुई। जेसीबी से खुदाई करते के दौरान जब अंदर देखा गया तो संगमरमर का एक छोटा सा SHIVLING बना हुआ था। अब लोगों की आस्था के चलते यहाँ पर एक मंदिर का निर्माण किया जाएगा और दर्शन को यहाँ पर धीरे-धीरे लोग पहुंच रहे हैं।